है तो ये गहास हम लग खिला रहे हैं दोस्तों अधायर ला में हाट यह सकते हैं कि लाह लजने कि उसको भी खिलाएंगे तक किहां यहां देख सकते हैं दोस्तों कि डर लग रहा यह दोस्तों कि मार नदे यहां पर देख सकते हैं मतलग खुशी भी मिलती है घास खिला के यहां पर इन लोगों को इस तरह से तो यहां पर दोस्तों मैं आज घास चिल रहा हूं यहां पर देख सकते हैं क्योंकि आज घर पर कोई रही था तो मैं यहां खेत में घास चिलने आया हूं यहां पर इस तरह यह देख सकते हैं घास दोस्तों घास चिलते हो वक्त यह एक बहां बैगन का पेड़ कट गया है यह यहां पर देख सकते हैं यह सफेद वाला बैगन है सफेद वाला बैगन है और यह बैगन यहां पर टूटा पड़ा हुआ था तो मैंने इसको यहां पर देखा तो उठा लिया और यहां पर शायद और कोई भी आया है इसलिए यह पेर देख लिए यहां से टूट गया है दोस आप इसी वीडियो लेके आउं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले आप उस वीडियो को देख पाएं बहुत ही अच्छी घ्षास है ये मिर्ची कि खेती में लगी हुई है घ्षास स देख सकते हैं मिर्ची लगी है लाल लाल मिर्ची लगी हुई ओधे लीजिए कोई मुझाया हूँcakस अज़ें को या ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छी गहास है तो दोस्तो स्वागत करते हैं हald के नए इस ब्लोग में दोस्तों आप सब कैसे हैं आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे खुस होंगे यहां पर सरसो यानि की तोरी लाही लगी होई है और मैं यहां पर यह मिर्ची की खेती में आया हुआ हूँ यहां पर गास छिलने अभी जो गौम आता है वहां पर बैठी हुई है उनको खिलाने के लिए तो इधर यह घास है हम लोगों का यह लगा हुआ है यह देख सकते हैं और यहां पर यह मिर्ची देख सकते हैं लगी हुए मिर्ची की खेती यहां पर की गई है और मिर्ची में ही घास को निकालना है मिर्ची से यहां पर देख सकते हैं तो दोस्तों बने रहेगा आज की न या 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 यह देख सकते हैं दोस्तों मैं घास छिल रहा हूं यह बहुत ही खुब्सूरत घास है यह बहुत ही अच्छी घास है यह देख सकते हैं और यहां पर देख सकते हैं बैगन भी लगा हुआ है दोस्तों यह यह बैगन भी लगा हुआ है बैगन के पेड है यह अभी फूला हुआ है यहां पर बैगन देख सकते हैं लगा हुआ है यहां पर देख सकते हैं लगाया गया है तो यहां पर देख सकते हैं आप मैं पीछे की और अरे इमा तो धनिया भी बहुआ है यारी धनिया भी दोस्तों धनिया का पत्ता भी यहां पर लगाया देख सकते हैं यह तो यहां पर यह बोल रहा है कि लाव लाव मैं छिलता हूं मैं छिलता हूं गहास तो इसको मैं नहीं दे रहा हूं कि मैं अपना काम खुद करता हूं दोस्तों से नहीं करवाता हूं दोस्तों यह किसान की लाव एक किसान के लिए गाउं वालों के लिए जो गाउं में रहते हैं उनके लिए एक लाइक जरूर कर देना वीडियो को कमेंट में जरूर अपनी र देख सकते हैं बहुत ही मज़ा आ रहा है दोस्तों घास छिल्टे क्योंकि काफी दिनों के बाद में यहां पर आया हुआ हूँ गास छिलने कि यहां पर देख सकते हैं अब हम लोग यह निकालते यह वाली घास क्योंकि यह वाली घास दोस्तों मिर्ची को पुरा दबा के रख दिया है यह देख सकते हैं और यहां पर अच्छा लग रहा है दोस्तों आपने कभी घास छिली है क्या कमेंट में जरूर बताईएगा कमेंट जरूर कीजिएगा देख सकते हैं यह दोस्तों देख सकते हैं अब राधे को मैं लगा रहा हूंगा चलने क्योंकि यह बोल रहा है कि घास तुम अच्छे से नहीं चल रहे हो और यह राधे है अब यह घास चल रहा है अच्छे से चलो राधे तब तक मैं गोरु को देखे आता हूं ठीक है राधे तो दोस्तों वीडियो के आंते तक बने रहीएगा यहाँ पर देख सकते हैं बहुत है खुब सूरत गहास लगी हुई है तो यह घास दोस्तों हम लोग अब गौमाता को खिलाने जा रहे हैं दोस्तों बने रहे तो यहां पर देख सकते हैं मैं तो यह घास हम लोग खिला रहें दोस्तों यहां पर देख सकते हैं अ कि भा रहा है उसको भी खिलाएंगे उसको भी यहां पर देख सकते हैं दोशने कि डर लग रहा यह दोस्तों कि मार नहीं दे यहां पर देख सकते हैं मतलब खूशी मिलती है भाष लाके यहां पर इन लोगों को इस तरह से अ अब तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसे लिगी कमेंट में जरूर बताएगा वीडियो को लाइक, शेर, सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी जरू दबा दीजिएगा, मिलेंगे अगले ब्लग में तब तक की लिए दोस्तों आप सब स्वस्त रहें, बेश्त रहें, अपने काम में मस्त रहें, थैंक यू, लब य झाल करेबंगे? फुश सब्सक्राइब